जहां प्रदेश में रेत का अवैध उत्खनन रुकने का नाम नहीं ले रहा है, वहीं अवैध उत्खनन पर यदि अन्य जिले की रॉयल्टी मिल जाए तो रेत माफियों के लिए सोने पर सुहागा होगा। एक ऐसा ही मामला सीहोर जिले के NASRULLAGANJ में सामने आया है, जहां रेत से भरे डंपर को पकड़ने पर उसके पास से होशंगाबाद जिले की रॉयल्टी मिली है।
NASRULLAGANJ क्षेत्र के मंडी से पुलिस ने दो डंपरों को दिन के लगभग दो बजकर तीस मिनट पर जब्त किया है, जिसमें एक डंपर के पास होशंगाबाद जिले की रॉयल्टी पाई गई, जो करीब दो बजकर ग्यारह मिनट पर बनाई गई थी। तो सवाल यह उठता है कि क्या मात्र 20 मिनट में उक्त वाहन करीब 90 किलोमीटर की दूरी तय कर गया? वहीं दूसरे डंपर के पास जहाजपुरा स्टॉक की रॉयल्टी मिली है, जो सुबह करीब आठ बजे बनी है, जिसे मात्र 20 किलोमीटर की दूरी तय कर NASRULLAGANJ पहुंचने में पाँच घंटे लग गए। दोनों ही मामलों में एक बात तो साफ नजर आ रही है कि NASRULLAGANJ क्षेत्र में अवैध उत्खनन के साथ फर्जी रॉयल्टी भी जारी की जा रही है। यह रॉयल्टी फर्जीवाड़ा का कोई पहला मामला नहीं है, ऐसे अनगिनत मामले सामने आ चुके हैं, किंतु कार्रवाई का दम्भ रखने वाला खनिज विभाग एवं आला अधिकारी जांच के नाम पर खाना पूर्ति करते दिख रहे हैं, जिससे रेत माफियाओं के हौसले और भी बुलंद होते जा रहे हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, khabar madhya pradesh.